कवर 24 न्यूज सच वही जो दिखेगा एक साथ जमावडा लगा कर रहें सबजियों की खरिदारी जब केनुमंडल छेतर में लागू है धारा 144 फिर भी लोग नजर अंदाज कर लगा रहें जमावडा ग्रामिनों के द्वारा 100 नमबर डायल कर पुलिस पदधिकारी को सुचना भी दी गई लेकिन विकेबल आस्वा परशासन देकर ही रह गए यह जो सबताही खोट बजार है यह सीमरिया नुमंडल छेतर में आती है और यहां 144 धारा लागू है और इसके बावजूद भी गरामिनों के द्वारा भी लगा कर एक जूट लगा कर लाट्रों का उलंगन करते हुए तथा 144 धारा का उलंगन करत तो अस्थानी पर चारी दून पहले मैं बच्ची का पिता बनाओ फिर भी मैं अभी सड़क पे खड़ा हूँ मैं अपने 105 वर्षे बजूर पिता जी को घर पर छोड़कर सड़क पर ड्यूटी पर हूँ मैं अपने च्छते बच्चों को घर पर छोड़कर रोट पर ड्यूटी कर रही हूँ मेरे पत्नी हाथ पसंट है और मैं रोट पर ड्यूटी कर रहा हूँ मैं दो मेने के अपने बच्चे को घर पर छोड़कर आपके लिए सड़क पर डूटी कर रहा हूँ मेरी पत्नी प्रेग्नेंट है, मैं उसकी देख और छोड़कर आपकी सेवा में खरा हूँ मेरे पता जी 85 वर्स का है, परलाइसिस का सेवा की लिए जाना चाहता हूँ, परन्तु नहीं जा पा रहा हूँ मेरी नई साधी हुई है, हम अपने पडिवार को छोड़कर आपकी सुरक्षा में सरक पर खर रहे हैं मैं और मेरे पती जार्कन पूलिस पर है, हम तोनों अपने बच्चे को समय नहीं दे पा रहे हैं आप लोग से मेरे रहे हैं, घर मेरे हैं, सुरक्षित रहे हैं, जीवन बचा हैं करोना के विरोध इस लड़ाई में जीत आपके सहयोग के बिना असंभव है जार्कन पूलिस हमेशा आपके सुरक्षा के लिए 24 वंटा चैनात है करोना से समदित जो भी निर्देश दिया गया है, उसको गंबीरता पूर्वक लेते वे सब लोग घर पे रहें, सुरक्षित रहें और जीवन बचा हैं अगर पर है, सुरक्षित रहें, जीवन बचा है ऐसे में ग्रामिनों का कहने के स्थान ये प्रशासन का लापरवाही के कारण हर सप्ता सप्ता ही खाट लगाया जाता है और ऐसे ही प्रशासन की लापरवाही के कारण संकर्मन बढ़ने की संभावना है तंडवासे सालब सिंकी रुपरवाही के कारण